हेलो फ्रेंड्स जैसी किष्णा जैमादादी जैसरी शाम कैसे हो दोस्तों आपसे भी आशा करती हूं कि आपसे भी बहुत अच्छी होंगे प्राथना करूंगे इस वर्सी कि आपको हमेशा खोश रखें दिखिए आज की हमारी वीडियो बहुत ही प्यारी है बहुत ही अच् आयक को प्रेस करें अप्रश करना और को चानल को सब्सक्राइब करें बला आकन को प्रेस करें साती वीडियो को शेयर करना बिल्कुल न भूलतू SEO एब कूर के लिए नहीं डेयो komplett सांसे लेकर के drive पर आपको दो बुक दिखाए दे रहे होगी फर्स्ट जो है कॉफी कलर की सैकेंड है ड्रैड कलर की इन दोनों में से कोई एक बुक चूस कर लिजे उसके बाद हम देखेंगे टेरो कार्ड क्या कहा रहे हैं युनिवर्स के तरफ से क्या संकेत है आपके पिछले जनम के लिए तो चलिए शुरुबात करते हैं फर्स नमर जिसने भी चूस करा है देख लेते हैं आपके पिछले जनम का क्या सच है और उसका इस जीवन पर क्या प्रभाव पढ़ रहा है देखे दोस्तों टैरो कार्ड बता रहे हैं कि आप फाइनेशल कंडिशन आपकी दिक्कत देती र जैते हैं फाल्टू के खर्चे बहुत जड़ा होते हैं आपके कभी घर में कुई सामन खराब हो रहा है कभी कोई बिमार पढ़ रहा है या कहीं थाने में या कहीं ट्राफिक पोलिस वालेनी आपका चालान कार दिया मतलब कुछ चीज आपके साथ ऐसी घटीथ होती रहती आप कितना ही पैसा बचाने की कोशिश करते हैं तो एकदम से खर्चा आ जाता है और वो आपको करना ही पड़ता है यानि कि कचरी में अगर आप पैसा दे रहें होस्पिटल्स में अगर आप पैसे दे रहें तो यह समझ लीजिए कि पिछले जनम में आपने इन लोगों का पैसा खाया है या तो आप लोगों ने आपने इन से उधार लिया होगा और दिया नहीं होगा तो इस जनम में इस माध्यम से य हो यह न सोचे कि मेरा पैसा इतना खर्च हो रहा है यह सोचे कि पिछले जनम का कोई कर जिद्धा जुम्हइस जनम में चुका रहा हूं यह चुका रही हूं तो बिल्कुल रिलैक्स होकर करके अपनी financial कंडिशन को सुधारने की कोशिश करें हमेशा ध्यान रखें अगर किसी से पैसा उधार लिया है तो उसकी एक एक पाई उसे हाथ जोड़ करके देखी दीजिए क्योंकि इस जनम में ना सही आप चुकाएं लेकिन अगले जनम में आपको फिर इस तरीके से पैसे चुकाने तो वहां कोई प्रॉब्लम्स क्रियेट हो जाएगी मतलब कुछ ना कुछ अस्पतालों में कोट कचोरियों में चलता रहता है अगर हम किसी का पैसा खा लेते हैं और उसको लोटाते नहीं है तो यह कंडिशन है आपको हर जिनम में आपके साथ क्रियेट होनी है और इसी जो चाहते हैे वो मिल नहीं पाता है तो लाइफ में अईसा लगते है कभी-कभी तो किया तो इसका संभन्द दोस्तोह पिछले जनम से पिछले जनम में आपने किसी का दिल दुखाया था हो सकता आपने अपने पैरेंट्स का दिल दुखाया हो तो इस जनम में आपका दिल दुखनास वभाईवी किसी बाते चाहे वो किसी भी लेवल से हो कोई आपको मानली जी रास्ते पर आप चल रहे किसी से आपकी लड़ाई हो गई तो उस व आप से ही क्यों बहस करी वाप से क्यों तक्राया उसका आप से जगडा हुआ इतने सारे जने रोड पर चलते हैं लेकिन आप line होता है पिछले जनम में जरूर आपने उस विक्ति को कुछ बोला होगा जरूर उसके साथ आपने कुछ घटना घटीथ हुई होगे जो इस जनम में वह वि justamente तो आपको चाहटा मारा या अधर वैस्ट जो भी कंडिशन आपके साथ क्रियोट होती लेकिन अगर इस जन्हें में आगे होकर किसी का दिल दुखा रहे हैं किसी को परेशान करने डरा रहे हैं धंका रहे हैं त्यार रिजे आपको रिटन में यहीं मिलना है देखिए आपको नियम पता होना चाहिए दुनिया का एक हाथ से लें और एक हाथ से दें एक हाथ से जो लोगे एक हाथ से वहीं आपको देना पड़ेगा जैसा भीज आप वहोगे वैसा ही भीज आपको मिलेगा यानि कि कुल मिलाकर हम एक जीच कहना चाहते हैं दोस्तों के जीवन में अच कुछ अच्छा होगा बिल्कुल टेंशन ना ले लाइफ में अगर आप चाहते हैं 좀 कि आपके साथ आपके परीवार के साथ हमेशा अच्छा हो आपके साथ हमेशा positivity हो आप कभी जिन्दगी में आपको कोई दुख ना आए आपके परिबार को कोई तकलीफ ना पोचे तो आपको कभी किसी को कोई तकलीफ नहीं पोचानी है किसी को कोई अपशब्द नहीं बोलने है किसी का दिल नहीं लेना है इन चीजों का ध्यान रखे चोटी-चोटी से बाते हैं जो जीवन में समझने की जरूत हैं आपको कर्म प्रधान बनिये जैसे कर्म अच्छे होंगे बेसा फल आपको में लगा कर ये सोच कर कि आप अपने लाइफ को जीएंगे तो जीवन में आप कभी गलत न जनम में पता चल रहा होगा काफी धर्मिक किस्म के इंसान है आप तिन सालों में काफी परिवर्तन आया है जिन्दगी को समझने लगे हैं आप जाकर के मैचुरिटी आई एक कार्ड ओपन हुआ है जो बता रहा है कि अब आपकी लाइफ का एक सक्सेस्फुल मुमेंट आप आपको मिलने वाला है जी हां यानि कि जो आपने करम पिछले जनम में करे थे अब उसका फल आपको मिलने वाला है इतने दिनों तक जो स्ट्रगल था जो बुरा स्ट्रगल था जो बुरा प्रभाव था वो अब खत्म होने वाला है अब जो अच्छे करम करे थे अब उसके फल की बारी आ चुकी है बहुत अच्छा व्यक्तित्व है दिल बहुत साफ है तो फल भी बहुत अच्छा मिलेगा आप हमेशा दुसरों की बातों को समझते हैं दुसरों की परिस्तितियों को समझते हैं उनकी जो कंडिशन हैं उनको सुन करके फिर आप फैसला लेते हैं अग आपके पास मदद के लिए अगर कोई आपके पास किसी कारंड वशारा कुछ मांगने आ आ तो आप उसे कभी मैंना नहीं करते हैं साथ इस बात का ध्यान रopen कि किसी को कि चीज़ के लिए मना है अJack कोई आपके पासमद के लिए आ अ pretty तैयार है वखाव बहुत अच्छा है आप हमेशन दिल्वेक इन्सान है ऐसे इन्सान है जैसे उन्हें जाते हैं जिसे इन्या अगर आपके किसी एक जैसा वैभार करें यहीं आपका जो व्यक्तित्व है सोने पर सुहागे के समानकारी करेगा यह चीज आप जरूर अपने लाइफ में अपना है बाकि सब कुछ बैस्ट है बहुत अच्छी लाइफ है बहुत अच्छा व्यक्तित्व है और बहुत अच्छे कर्म हैं आपके कि इस तरह से सैटल्ड करना आप कर्म प्रधान है आप सोचते हैं कि जैसे आप कर्म करेंगे वैसा आपको फल मिलेगा तो अच्छी कर्म करने पर दियान देते हैं आपका भी किसी का दिल दुखाते नहीं कर गलती से हो भी गया घुसे मगर आपकी एसे बहस हो गया आपने किस सोँचे आपकी बस दिक्कष यह है कि आपको कोई समझ नहीं पाता कोई समझ पा रहा है जैसे आप है उसका पूरा पोसेट नोग आपको समझते हैं बहुत जदा बुरा आपको बना रखा है समाज में फैमिली में फ्रेंड कुछ लोग हैं जो आप को बुरा समझते हैं जो बुरा मानते हैं लेकिन पता असलीध में आप Samuel इसंक बूंके कुछ काम करने लगतीजें लगते हैं और कुछ का मां को पते हैं तो एप समय मात हैं फिर उन्हें जिसके वज़े से आप जो बात करने का जो आपको तरीका थोड़ा strongly है तो उस वज़े से हो सकता है वो आपको गलत समझते तो tension ना ले ऐसे लोगों से क्यों बुरा मानना क्यों इन लोगों की बातों को सुनना जो बीना सोचे समझे बीना देखे बीना बात करें अपना decision change कर स सकते हैं ऐसे लोगों की क्या परिभाशा दी जाए ठीक है तो वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज लाइक करें कमें सेक्शन में जय माता दी रुखें चैनल को सब्सक्राइब करें बला आइकन को प्रेस करें साथी वीडियो को शेर करना ना भूले तो मिलता है नेक्श वी झाल सुहां जाए बला जार आच